हिंदू शास्त्रों के अनुसार राक्षसों के हाथ में नाखून होते थे क्योंकि वह मांस खाते थे। आज के युग में जिन जानवरों के हाथ में नाखून होते हैं वह मांस खाते हैं, परंतु जिनके नाखून नहीं होते खुर होते हैं, जैसे गाय, बकरी, जिराफ, हाथी आदि जानवर वह सात्विक भोजन करते हैं। जब जानवर होकर यह पशु अपना धर्म निभा रहे हैं तो हम इंसानों को जिन्हें देवतुल्य मानव देह मिला है, सही गलत विचार करने की क्षमता दी गई है, फिर भी हम मांस भक्षण कर रहे हैं तो ये नरक जाने की तैयारी करना ही है और 84 लाख योनियों में जन्म लेकर यातना भोगना है। बोलिए जय श्री सीताराम।